स्वागत है आपका। बात करेंगे एल टू का रिज़ल्ट जो है, रीट लेवल टू का, वो रिवाइज रिज़ल्ट होने वाला है। रिवाइज का परिणाम आएगा क्योंकि कुछ जो प्रश्न है वो डिलीट हो रहे हैं, तो रिवाइज रिज़ल्ट जारी करेगा अधीनस्थ बोर्ड। लेकिन जो पहले से लग चुके हैं, लगभग एक साल से ज़्यादा जिनकी नौकरी हो चुकी है, वो अब धरने पे आए हैं। क्या होगा उन पर अब भविष्य को लेकर तलवार लटक रही है। बात करें राधे मीणा के इस पोस्ट से बात करें तो शिक्षक भर्ती 2022 में बोर्ड की लापरवाही की वजह से ये सब परीक्षा में प्रश्न गलत दिए थे। उसके बाद कोर्ट नियुक्ति होने के एक साल बाद अब फैसला ले रहा है कि परिणाम रिवाइज हो। जो जो जिससे एक साल देवा सेवा दे चुके हैं, दे चुके हुए शिक्षकों के साथ कुठाराघात होगा, इन शिक्षकों की कोई गलती नहीं है, ऐसा कहा गया है। सही, सीधी सी बात, अब इनकी क्या गलती, एक एक साल से ज़्यादा इनकी सेवाएं दे रहे हैं, ना ही चयन में एक दो अंक से वंचित रहे बेरोजगारों की गलती है। जो एक दो अंक से वंचित भी रह गए थे, अब उनकी भी कोई गलती नहीं है। परिणाम रिवाइज हो तो चयनितों पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए कि मांग को लेकर आज भारी संख्या में शिक्षक इकट्ठे हुए जयपुर में। ये देखिएगा, ये बैनर के साथ इकट्ठे हुए। देने से नियुक्ति पत्र आपके हुआ था नवजीवन, अब हैं भयभीत हम हो गए मरणासन। मुख्यमंत्री जी आप संवेदनशील हो, लेवल टू चयनित शिक्षकों के साथ न्याय करो, ये बात इन्होंने कही है। दोस्तों आपको क्या लगता है इस पर क्या निर्णय होना चाहिए? क्या इनकी अगर ये रिवाइज रिजल्ट में ये बाहर हो जाते हैं तो इनकी नौकरी वापस ले लेनी चाहिए या फिर नहीं? चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बताइएगा ज़रूर। नमस्कार।